मिडिल इस्ट जंग के मैदान में बदल गया है। हमास और उसके प्रतिरोधी गुट इस्ट जंग इसरायल के नाक में दम किये हुए है। इस कड़ी में अब इसरायली बलों के लिए सबसे बड़ा चैलेंज हिजबुला है जो लगातार अपने हप्डों से उत्तरी इसरायल में तबाही फैला रहा है। हालाकि इसराइल भी इस कड़ी में पीछे नहीं है लेकिन जिस तरह से दोनों एक दूसरे पर हमलावर हैं उससे ये बात साफ है कि ये जंग इतनी आसानी से किसी एक के पक्ष में नहीं होगी इसराइल ने जुलाई के अंत में हिजबुला के टॉप कमांडर फॉज शुकूर को मार गिराया था और यहीं वो हमला था जिसने इसराइल और हिजबुला के बीज दुश्मनी की दिवार को और जादा पक्का कर दिया फॉच शुकुर की मौत के बाद से हिजबुला बदला लेने के लिए लगातार इसराइल पर ड्रोन, रॉकेट और बंबर सारा है और इसी कड़ी में एक बार फिर से हिजबुला ने इसराइल के इलाकों को दहला दिया है हिजबुल्ला ने शहीद कमांडर फॉच शकौर की हत्या के जवाब में कबजे वाले फिलिस्तीनी शेत्रों में बड़ी संख्या में ड्रोन लॉंच किये इसके साथ ही प्रतिरोधी ने उत्री कबजे वाले फिलिस्तीन में कबजे वाले बलों से सम्बंदित कई स्थलों, सेन बैरकों और आयन डोम प्रतिष्ठानों पर मिसालों की फारी बारिश की है हिजबुला ने आगे कहा कि ये सेन बैयान कुछ समय तक जारी रहेंगे जिसके बाद एक व्यापक बैयान जारी किया जाएगा इस बीच हिजबुला ने एक बैयान जारी कर कहा कि हम दोशियों से बदला जरूर लेंगे इसके साथ ही हिजबुल्ला ने भी इसरायल पर ड्रोन से एक साथ करीब 320 हमले किये है और उनके 11 मिलिटरी ठीकानों को टार्गेट किया है हमले की जिम्मदारी लेते हुए हिजबुल्ला ने कहा कि उसने अपने सैने कमांडर फवाज शुकुर की हत्या के जवाब में ये हमला किया है हिजबुल्ला ने तमाम हमले उत्री इसरायल में किये है हिजबुला ने इसराइल के खिलाव बदले की कारेवाई का भी एलान किया है जवाबी कारेवाई में इसराइल ने भी लेबनान में 100 से जादा ठिकानों पर एर स्ट्राइक की है साथ ही देश में 48 गंटों की एमर्जंसी गोशित कर दी है तेल अवीव में परदान मंतरी नेतन नियाहू और रक्षा मंतरी योव गैलन्ट हालाद पर नजर बनाय हुए है इस हमले के जवाब में नेतन नियाहू ने बैठक की है और हालाद का जाइजा लिया सुरक्षा कबिनेट बैठक में परदान मंत्री बेंजमीन नेतन नियाहू ने कहा कि अस सुबह हमें इसराइल पर हमला करने के लिए हजबुला के पलान की जानकारी मिली है सुबह हमें एक अन्हेंस אנחנו נחושים לעשות הכל כדי להגן על המדינה שלנו, להחזיר את תושבי הצפון בביטחה לבתיהם ולהמשיך לקיים כלל פשוט, מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו इस कबजे वाले सीरियाई गोलान हाइट्स में किला बैरक पर हमले की बात कही गई है תודה רבה